हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. इस वीडियो में हम एक टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जो है public private partnership. इस टॉपिक को हम ट्रिपल पी के नेम से भी जानते हैं। तो public private partnership है क्या? कभी-कभी गवर्नमेंट के कुछ प्रोजेक्ट ऐसे होते हैं जिसका टारगेट Public वेलफेयर है, मतलब समाज का कल्याण करना, जनता की भलाई करना। पर वो प्रोजेक्ट गवर्नमेंट कभी-कभी अकेले ही पूरे नहीं कर सकती, क्योंकि उन प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए काफी हाई लेवल में कैपिटल चाहिए, रिसोर्सेज चाहिए, मैनेजमेंट चाहिए, एक्सपर्ट लोगों की हेल्प चाहिए। तो इसीलिए Private सेक्टर की इन्वॉल्वमेंट हो जाती है इस प्रकार के गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स में। तो जब Private सेक्टर Public सेक्टर के अंदर इन्वॉल्व होकर काम करता है तो उसको हम बोलते हैं public private partnership. तो public private partnership है क्या? मतलब involvement of the private sector in the government project that's aimed at the public benefits. मतलब जब Private सेक्टर गवर्नमेंट के कौन से प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व होता है जिसका टारगेट Public का बेनिफिट होता है, मतलब Public के बेनिफिट्स के लिए जो प्रोजेक्ट बने होते हैं उसके अंदर Private सेक्टर इन्वॉल्व होना स्टार्ट कर देता है, तो उसको हम कह सकते हैं that is public private partnership. अब Private सेक्टर जब इन्वॉल्व होगा तो Private सेक्टर क्या बेनिफिट दे सकता है? Private सेक्टर के पास जो मैनेजमेंट होगा वो एक्सपर्ट सेक्टर का होगा, मनी काफी अच्छा होगा तो मनी का भी कंट्रीब्यूशन एक Private सेक्टर कर सकता है। मतलब गवर्नमेंट के पास कभी-कभी मनी की कमी है तो Private सेक्टर क्या करेगा? मनी की कंट्रीब्यूशन करेगा, अपनी मैनेजमेंट की भी हेल्प देगा। मतलब मैनेजमेंट Private सेक्टर के पास काफी एक्सपीरियंस्ड है, तो डेफिनेटली Private सेक्टर इन सारी चीजों की हेल्प गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स में अवेलेबल करा देता है। तो public private partnership एक लॉन्ग टर्म Partnership होती है, बहुत लंबे समय की Partnership होती है। हम ये भी कह सकते हैं कि 1990 के बाद public private partnership का जो रोल है बहुत ज्यादा बढ़ गया है। उससे पहले public private partnership बहुत कम होती थी, पर 1990 या उसके बाद ऐसा कह सकते हैं कि public private partnership बहुत ज्यादा लेवल पर देखने को मिलती है। अब बात आती है कि public private partnership से कौन-कौन से ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो गवर्नमेंट पूरे करवाती है। गवर्नमेंट के ऐसे कौन-कौन से प्रोजेक्ट होते हैं जो Public सेक्टर की हेल्प से पूरे होते हैं, जैसे ट्रांसपोर्ट, रेलवे, रोड, ब्रिजेस बनाना, एजुकेशन के अंदर स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज बनाना, हेल्थ केयर के अंदर हॉस्पिटल बनवाना, वेस्ट मैनेजमेंट के अंदर, वेस्ट मैनेजमेंट में हम क्या करते हैं, वेस्ट को इकट्ठा करना, उसको रिसाइकिल करना, कुछ और प्रोडक्ट बनाना, तो वेस्ट मैनेजमेंट। इसी तरह से वाटर मैनेजमेंट, पानी को इकट्ठा करना, उसको साफ सफाई करना, फिर उसको डिस्ट्रीब्यूट करना। तो ये सारे वो प्रोजेक्ट हैं जिससे जनता का भला होता है, क्योंकि ये इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल के प्रोजेक्ट हैं। अगर ये फैसिलिटी ही Public को नहीं मिली तो उस कंट्री की Public कभी भी सेटिस्फाई नहीं रह सकती। तो गवर्नमेंट हमेशा चाहती है कि Public को कम से कम ये वाली फैसिलिटी काफी अच्छी अवेलेबल हो। तो Private सेक्टर गवर्नमेंट के इन्हीं प्रोजेक्ट्स के अंदर हेल्प प्रोवाइड कराता है, मनी प्रोवाइड कराता है, मैनेजमेंट भी काफी एक्सपर्ट होते हैं जो गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट के अंदर काम करते हैं। तो सिंपल सी बात है कि अभी public private partnership से क्या फीचर्स निकल कर आने वाले हैं। तो पहला फीचर तो यही है कि ये लॉन्ग टर्म Partnership होती है। प्रोजेक्ट कौन से होते हैं जिनका टारगेट Public बेनिफिट होता है। तो public private partnership का रिलेशन ऐसे प्रोजेक्ट से है जिनका टारगेट Public के बेनिफिट में होता है, मतलब गवर्नमेंट के वो प्रोजेक्ट जिनकी प्रायोरिटी काफी हाई होती है। हाई प्रायोरिटी प्रोजेक्ट के अंदर क्या आएगा, गवर्नमेंट की सबसे ज्यादा प्रायोरिटी कौन सी होती है, प्राथमिकता क्या होती है, ये सब होता है। तो इन्हीं प्रोजेक्ट्स को लेकर जो डील होती है Private सेक्टर की Public सेक्टर के साथ, that is public private partnership. Second point है हमारा कंबाइन स्किल्स एक्सपर्टाइज। तो उससे क्या होगा, क्वालिटी इंक्रीज होने वाली है। Private और Public सेक्टर जब मिलकर सोशल वेलफेयर के लिए काम करेंगे तो उससे क्या होने वाला है, स्किल्स जुड़ने वाले हैं, कुशल लोग एक साथ मिलकर काम करने वाले हैं, फिर एक्सपर्ट मिलकर काम करेंगे तो उससे क्या होगा, क्वालिटी इंक्रीज होने वाली है, चाहे प्रोडक्ट की, चाहे सर्विसेज की, चाहे इन सब की। थर्ड पॉइंट है allow government to overcome their budgetary and the borrowings. Private sector जब भी इन्वॉल्व होता है, Private सेक्टर जब भी इन्वॉल्व होता है तो गवर्नमेंट को काफी हेल्प मिलती है कि बजट के ऊपर जाके काम कर सकती है। कभी-कभी गवर्नमेंट बजट तो बना देती है पर बजट के अकॉर्डिंग काम ही नहीं हो पाता या बजट से ज्यादा भी काम नहीं हो पाता। तो बजट की प्रॉब्लम सोल्व हो सकती है, प्लस गवर्नमेंट कभी-कभी उधार लेने में लगी रहती है तो वो प्रॉब्लम भी गवर्नमेंट की सोल्व हो सकती है। तो Private सेक्टर कहीं ना कहीं हेल्प करता है, या ये कह सकते हैं कि public private partnership से गवर्नमेंट को हेल्प मिल जाती है। फिर फीचर हमारा है, इसका जो टारगेट होता है वो Public बेनिफिट्स की तरफ होता है। ये पॉइंट मैंने आपको पहले भी बताया कि public private partnership का जो टारगेट होता है वो सोशल वेलफेयर या समाज का कल्याण करना, जनता का भला करना।
फिर हमारा है फास्टर इंप्लीमेंटेशन। जब भी इस प्रकार की Partnership होती है प्रोजेक्ट बहुत जल्दी इंप्लीमेंट होने स्टार्ट होते हैं। अदरवाइज गवर्नमेंट अकेले ही काम करती है तो प्रोजेक्ट बहुत जल्दी इंप्लीमेंट नहीं होते हैं, पर जब Private सेक्टर ने बीच में एंट्री कर दी तो काम बहुत जल्दी होना शुरू हो जाता है, तो काम बहुत जल्दी होगा। फिर छठी बात है रिस्क डिवाइड। अब मान लीजिए कि Private सेक्टर Public सेक्टर की हेल्प नहीं कर रहा है, Private सेक्टर गवर्नमेंट की हेल्प नहीं कर रहा है, तो सोच कर देखो पूरा रिस्क किसका रहेगा, गवर्नमेंट का रहेगा। अब Private सेक्टर गवर्नमेंट के साथ मिलकर काम कर रहा है तो रिस्क अब डिवाइड हो जाएगा, Private सेक्टर का भी रिस्क, Public सेक्टर का भी रिस्क, तो रिस्क डिवाइड हो जाता है। फिर छठी हमारी बात है कि गवर्नमेंट की अकाउंटेबिलिटी पूरी रहती है। public private partnership के अंदर Private सेक्टर अकाउंटेबल नहीं होता है। जवाबदेही किसकी होती है, गवर्नमेंट की होती है। गवर्नमेंट ही जवाब देने वाली है कि प्रॉफिट हुए नहीं हुए, क्वालिटी इंप्रूव हुई नहीं हुई, कॉस्ट ज्यादा हुई या कम हुई, सारा जवाब अल्टीमेटली गवर्नमेंट को ही देना होगा। फिर फीचर एक और है हमारा लास्ट, गवर्नमेंट जितने भी प्रोजेक्ट स्टार्ट करती है सारे प्रोजेक्ट के अंदर कंप्लीट 100% एक्टिव रहती है जब तक वो प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हो जाता। तो जब तक प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हो जाता गवर्नमेंट पूरी एक्टिवली फॉर्म में काम करती रहती है। तो डेफिनेटली ये सिंपल सा हमारा टॉपिक था public private partnership का। सिंपल सी बात है, मैं आपको फिर से रिपीट कर रहा हूं, Private सेक्टर Public के बेनिफिट के लिए उन्हीं प्रोजेक्ट के अंदर काम करना शुरू करती है गवर्नमेंट के साथ। ऐसा नहीं है कि हम गवर्नमेंट के साथ कोई Business कर रहे हैं। कौन से प्रोजेक्ट के अंदर हेल्प कर रहे हैं? जो Public वेलफेयर की बात करते हैं, Public बेनिफिट की बात करते हैं। मतलब गवर्नमेंट के कुछ प्रोजेक्ट ऐसे होते हैं जिनका टारगेट सिर्फ Public बेनिफिट होता है, उसी बेनिफिट्स वाले प्रोजेक्ट के अंदर Public सेक्टर क्या करता है, इन्वॉल्व होता है, तो उसको हम बोलते हैं public private partnership. कुछ एग्जांपल्स आपके सामने भी हैं। तो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, इस चैप्टर को, इस टॉपिक को हम आगे और कंटिन्यू करेंगे। यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।